नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का उत्रखन पोश्ट पर मुख्य मंतरी पुशकर सिंग धामी ने रविवार को सुभाश रोड इस्तित होटल में आयोजित कायकर में प्रतिभाग करते हुए गोशना की कि प्रदेश में महिलाओं को आत्म निर्भर बनाने के लिए मुख्य मंतरी नारी शशक्तिकरण योजना का शुभारंब किया जा तथा उन्हें योजना के तहट 30 प्रतिशत अत्वा 1 लाग रुपए तक की सबसिडी प्रदान की जाएगी इससे बड़ी संख्या में महिलाएं लाभानवित होंगी योजना का लाव अविवाहित तलाकशुदा विकलांग आदी महिलाएं प्राप्त कर सकेंगी इसके उतना के अंत्रगत रेन उपलब्द कराएगी मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि मात्रशक्ती के लिए बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ तथा उज्वला योजना ने हमारी माताओं और बहनों के जीवन को बदल दिया है राज्य की आर्थिकी के विकास में मात्रशक्ती की ब कारगर व्यवस्ता की गई है प्रसाद योजना भी उनके आर्थिक स्वाव लंबन का आधार बनी है इसके लिए 119 करोड के पैकेज की व्यवस्ता भी की गई है धामी ने कहा कि राज्य बनने के बाद हमारी युवाओं की सबसे एहम मांग रोजगार को लेकर दी उसी के द्रश्टिकार प्रदेश में 24,000 सरकाली प्रदोबर उनिवस्ती प्रक्रिया प्रारंप की गई है सबी प्रक्रियां जल्द ही पूर्ण की जाएंगी 31 मार्स 2022 तक जो भी भरती की जाएंगी उनमें कोई आविदन शुल्क नहीं लिया जाएगा। युवाओं को समुगव की परिक्षा में सामिल होने के लिए अधिक्तम आयू सीमा में एक साल की छोड़ दी गई है। धामी ने कहा कि हमारे युवाओं स्वैम को स्वरुजगार से रोजगार देने वाले बरें। इसके लिए मुख्य मंत्री स्वरुजगार यूजना आदी के तहट लिवाओं को स्वरुजगार से जोड़ा जा रहा है। धामी ने कहा कि सरकार लाखों लोगों को स्वरुजगार उपलद्ध कराने के लिए विस्तरत कारी यूजना त्या भारत का जो सपना था वो मोदी के मजबूत तथा सफल नेत्रत्व में पूर्ण हो रहा है अग्वानिस्तान में फंसे एक एक भारतिये को वापस लाने का कारी हमारी केंद्र सरकार नहीं किया है निशित रूप से जो हम आत्मनिद्वर भारत तथा शक्तिशाली भारत कहते हैं वह बंद रहा है मोदी जी के नेत्रत्व में प्रदेश के विकास में एक नई क्रांती का जन्म हुआ है पूरे प्रदेश में सडकों का जाल बिछा दिया गया है दिल्ली दराद उनके बीच दूरी अब आधी से भी कम रहे गई है रिशी केस कर्ण प्रियाग रेलवे लाइन में आधुनिक्ट मशीनों से टनल का कार्य किया जा रहा है धामी ने कहा कि कुरून महमारी के कारण प्रदेश में चारधम यात्रा पर रोक लगाई गई थी परन्तु हमारे प्रयाथ से कोविड नियमों के पालंग के साथ यात्रा दुबारा शुरू कर दी गई है हले ही अभी हलके इस्तर पर यात्रा हो रही है परन्तु जल्द की यात्रा पुराने स्वरूप में आ जाएगी धामी ने कहा कि हमारी सरकार जो भी घुशना करेगी वह अवश्य पूर्न की जाएगी अभी कोविड-19 के कारण प्रदेश की आर्थिक गतिविधिया प्रभावित हुई है परिटन परिवहन ग्रास्टिं व्यवसाय को भारने के लिए इन व्यवसायों से जुड़े लोगों को आर्थिक सहायता के रूप में 200 करूड का पैकेश दिया गया है इसी प्रकार स्वास्त शेत्र के लिए राज सरकार ने 205 करूड का पैकेश दिया है यह धनराशी सीधे उनके खाते में डीबीटी के मात्यम से जमा की जा रही है उत्रहंट से जुड़ी तमाम खबरे पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बैल आइकन को जरूर प्रेस करें वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें